Hello, Engineers, Welcome to CPD Institute. आज अब आपको एक कॉलम के बारे में बताने वाले हैं और उस कॉलम के बारे में हम आपको ASPER NORMS OF IS CODE के बारे में बताएंगे कि जो आपका IS CODE कह रहा है कॉलम की डिटेल्स आपको बता रहा है उसके बारे में आज हम आपको बताएंगे कि आई उसकोड आप से क्या कहता है कि कॉलम को कैसे लेना है कौन कौन से उसके रूल से हैं कौन कौन से नॉन स्वालो करना है इसके लिए आप हमारे वीडियो से जुड़े रही है तो आप देख रही है यह आपका एक कॉलम है और इस कॉलम में आप देख सकते हैं हमारा एक है यह हमारा square column है जो इसकी दोनों तरफ की dimensions है बिल्कुल same dimension पर हमने दिया हुआ है तो पहला criteria क्या कहता है यह code का कि जब भी आप क्या करते हैं आपको column देना है यदि आपका load column की axis पे आ रहा है सीजा आपका axis पे आ रहा है तब आप कौन सा देने वाल है समें सा square column ही हम देते हैं क्योंकि हमारा load जो होता है वो इसका column के axis पे ही आता है हमारा क्या होता? फर्स्ट point होता है दूसर point हम आपको बताएंगे कि जो आपका column होता है कौलम की जो height होती है यह आपकी column की height है और यह आपकी column की क्या है? 21-BERационně और आपका 40 को डिद्ध कaka रहें जोंगा का 15- Где 밑 फिर फॉर्ट सीक में मुथा 10 को ब्ता है कि जो आपका पहुन पॉर नुधी से ज्टराइब के अपको ब्ताइब करने कि अपको एवकूर्ट में मिनीवाम देते हैं तो मिनिम्म आपको 12 mm diameter का बार्स्टेना है 12 mm diameter के बार से नीचे की dimension का आपको बार्र नहीं प्रोवाइड करारहें कम से कम आपको 12 mm का दो देना ही है इस से ओपर का आप चाहिए तो देशक आप 12 mm से नीचे का आपका enforcement नहीं देना है इसके आपका कॉलम आपका डलता है तो कॉलम में आपके कम से कम आपके चार बार्स तो होने ही चाहिए इसके बाद आपको बताते हैं कि जो आप बार्स देते हैं कॉलम में चारों को बार्स देते हो और बीच में बार्स बार्स की बराबर हो या फिर इसे कम होना चाहिए लेकिन वाले बार्स की डाइमेंशन अकभी जादा जमियक क्यों जो हम जब क्या करते हैं इसमें बांते हैं अपनाल लिंक्स छो रीक्त करते हैं तो लिंक्स में आ उन्स मुन यौन बी हम देखते हो नीचे यहां नीचे से लेके यौन बीटा ऐब को लिए बता यह हुआ यौन लेते हैं कि उपर से लेके लगाया यह फोर तक वह होता है। मैं नीचे से लेके लाइब फॉर थक जॉब युटा ए वो जॉब बीच में जो रंगस की स्पेसिंग ज्यादा नहीं देनी प्लम तो भी आपको पूर्ब में ही देनी है center में देनी है John B में ही आप देंगे John A में आपको नहीं देनी है इसके बाद आपको बताएंगे कहता है कि जो आपका reinforcement यूज हुआ है कॉलम में मिनिमम आपका 0.8% होना चाहिए में आपका 6% होना चाहिए इसके बाद जो आपका कॉछलम में कम देना है और इसके लिए जो हमयां पर चेकें करते हैं तो आपका एक प्लस टें हो सकता हैं माइनस टैनल सकता मतलब 40 कम तो आपको इसमें कॉलम में देना है तो स्टुडेंट्स यह हमने आपको बहुत इंपोर्टं den टमस मताएं को बारे में कि जो भी आप कॉलम लेने वाले होते हैं किस तरीके से आपको कॉलम लेना है और यह स्कोर्ड क मैं संब को आप सकते हैं कि यहां पर यहां पर ध्यान से देखिए यहां पर जो आपका सlorge जाता है और इस तरीकिए जयाते हुए जाते हुए एसा लग ड़य वहां कैम ब्यों चाहिए इसको पुल का गुर्ट लेग पंई ब्हुत पर उतिते हुए आ देखिए इसको बख लेग बोलते हैं जो इस तंके से मुड़े हुए है यहाँ पर आप देखिए ऐसे डले हुए हैं हमारे क्या डख लेग क्यलाते हैं यह से हम कैसे ने कालते हैं जो development length का formula होता है उसकी हैं इस कोड़ यह 456-2000 में जिए उसके टक लेंग की लेंथ निकालते लेकर इसकी लेंग 300 mm से कम तो नहीं होनी चाहिए यह डख लेंग हैं तो यह क्यों हम देते हैं क्योंकि हमारा कॉलम का जो बार है और जो हमारा फुटिंग का वार है उससे हम अच्छे से इसको बाद में यहां पर इस तरीके से ले जाते हैं डखले हम देते हैं इसको याद रखना है बहुत है इंपोर्टन तमसे आप से आई इस कोड के एक आपको आपको आज इंफॉर्मेसन दीए इस्टूटेंट्स नाव अब हमने जो अभी साइट पर देखा था कॉलम को अब वह हमें आपकर बाद में या जरी आपके आउना यह मिनीट्हा ज आपको मिनेंट आपको कॉलम में यह लाज का आपका दोषर आपका disclaimer आपके ब्रॉंआट इसक्तृब इसक्वाइर क्यं तो आप पर गर निल्हार को प्रवाइड दे रहे हैं तो मिनिमम आपको 6 नंबर के बार आपको क्या करना है प्रवाइड करना है इसके बाद आप देखिए तीसरा हमारा नहीं से इस कॉलम की जो हाइड है तो आपका हाइड से जादा नहीं आना चाहिए 40 से कम आना चाहिए कोई चुक्तिया एंसिकी की हाइड है और इसकी बिद्ध कित्ती है 500 तो हमने हाइड ढ़त एक तक हमारा गया तो यह नौम हिहां पर यह और किया हो रहा है एसके बाद आप देखिए 4 पूर्थ नमबर दा इस्पेसंग बिटीन लेटरल टाइज लोट ग्रेटर देन हंडेड एम फॉर जोन ए एंड नोट ग्रेटर देन बन फिप्टी एम फॉर जोन भी आपको आराम समझ में नहीं आया होगा जो हमारा क्या होता है उसको जोन में डबाइड करते हैं अब माली हमारा क्या है कोलम है तो इसमें अब देखिए कोलम है अभ देख सकते हैं कि यह पूरी क्या है मालोलो है इसकी यह क्या है %, बॉपर से लेके ।, ओस कर दो नहीं कर दो 피bor कोर्पर कोर सा बativa क्या हैं टाnaitt तो यहां से यहां से लेके बन ताउजेंड और यहां से लेके बन ताउजेंड यहां Odhan आप तो यियर बांटाउजंड ओस्फिट जोन एक लाता ये मरा जोना एक लाता और यह मारा जोन एक लाता करो बीच का पूर्षन बचटा थो तुम्हें तू नहीं वहारा क्या कहला तो आपको समझ में हरा होगा कि लाइप फोर उपर से लवाई फोर नीचे से यह हमारे क्या होते हैं तो जौन ए में और जौन ए में तो रिंस डली हुई होती है उस जौन एकी जो हमारे के जौन ए में दो रिंस डली है इन दोनों रिंस की बीच की इस पेसेंगे नौट मोर देन हंडेड एम हंडेड एम से ज्यादा नहीं होनी चाहिए ठीक है जौन एम यहां भी जौन एहां जौन बी है उसमें हमारा जो एंड जौन भी नौट ग्रेटर देन बन फिप्टी में पूर्था और रोजंड देन अबast है इस पुर्स्टा को प्रता है जोन ए मैं और जोक भी आपको लैंगे देना है जों अमने ऑना है नहीं नहीं दे of man reinforcement bar at corner should be greater than the bars between the two corner हम माल दीजे हमारा ये column है और column में corner होता है तो corner में जो आपने क्या दिया है और आप कभी-कभी बीच में भी बार्स देते हैं बहुत सारे बार देते हैं तो corner पे आपने बार दिये हैं उनकी size ज्यादा होनी चाहिए जो हमने बीच में बार दिये जो बीच में बार दिये या तो उनकी size column के corner के size से या तो equal हो या फिर क्या होनी चाहिए यह वाली size आपने साथ की कम होनी चाहिए आपने मालों को आपका कॉलम है आपने corner तो बीच में आप कोर्णर के बार से कम डालेंगे या उसके एक को डालेंगे यह आपका इसकोड कहता है इसके बाद आपको नहीं लेना है होता है मतलब आप चाहें तो 40 से कम आपको नहीं लेना है तो यह आपका क्या होता है इसके बाद पर आता आपके लिए बहुत ही ज्यादे इंपोर्टेंट है जो हमने थोड़ी दिर पहले आपको साइट में बताया था कि बॉटम आप बार्स इन कॉलम सुट भी ड़क लेग मतलब चू बॉटम में बार्स का रूपके आपके बार क्या डाले है आपकी बार क्या वो कैसा होना चाहिए फॉटेंग और क्लेक्ट होना चाहिए डगलेक मतलग यह आपका बार गया यहां पे ऐसा आगे गया और यहां पे आगया के मुड़ गया यहां इसे बेंड हो गया यहां पर जो आपकी फोटेंग की जो क्या रिन्फोर्स्मेंट दली तो तो यह उससे क्या हो जाएगा यह चाहिए तो इस तरीके से आपको अब आप कोता है क्या तक लाते हैं और डग लेक नियुसाइज होती दो होनी चाहिए और आपका आइस चोद में अब देख सकते इसका अलएंड अलगका लेखा हुआ है डेवलप्मेंट ले थ नकाले के किसे फुटिंग में क्या हो पाएगा डिश्टिब्यूट हो पाएगा आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो आपका यह सिवेंथ पॉइंट है कि आपको डख लेक देना है ठीक है इसके बाद एट पॉइंट आप से क्या कह रहा है कि तब मिनिमुम एडिया और क्या कैश जाहिए और ज़्यांद से मार सिक्स परसेंट और 6 सिक्स परसेंट पर नहीं होना चाहिए Сब्करणि है और जो तो यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि तह चाहिए उसको बना रहा है तो पूरी आपको पूरी हमने इंफोर्मेस्ट यहापे बोड़ में आपको लागी दी यह चीज अच्छी लगते हैं तो हमारी वीडियो को प्लीस लाइक कीजिए अधिया परॉब्लम को कमेंट कीजिए और हमको बटाइए कि आप और क्याम से नए सरी के से सीखना चाहते हैं थैंक यू इंजिनियर्स फर वाचिन दिस वीडियो